हमारे बच्चों को क्या कोई neuro की बीमारी है? अगर है तो हम कैसे जानेंगे? बहुत ही अच्छा तरीका साहब, सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप बच्चों की माँ या बच्चों के टीचर के ऊपर छोड़ दीजिए, उनसे रेगुलर कॉन्वर्जेशन ज़रूर करिए। वो आपको बताएंगे कि आपके बच्चे में दूसरे बच्चों के कंपेयर में क्या एबनॉर्मेलिटी है। neuro एबनॉर्मेलिटीज़ बहुत डिफरेंट तरीके की होती हैं। कम दिखना, कम सुनाई देना, ये आई और ईयर प्रॉब्लम नहीं है, ये neuro प्रॉब्लम भी हो सकती है। हाथ पैर का कोऑर्डिनेशन ठीक ठाक होना या एक हाथ का काम नहीं करना, ये neuro प्रॉब्लम हो सकती है। मेमोरी कम हो या आप अटेंशन ठीक से ना रखे हो, ये भी neuro साइकेट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है। हेडेक जो कि माइग्रेन के फॉर्म में जल्दी ही आ जाता है बच्चों को, टीनेजर्स को, ये एक neuro प्रॉब्लम है। इस तरीके से ही neuro प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे तो पूरा कई बुक्स लिखी जा सकती हैं। सिंपल सा चीज़ है साहब, हंसते खिलखिलाते आपका बच्चा अगर आपसे प्यार से बात कर रहा है, नॉर्मल समाज के दूसरे बच्चों के साथ घुल मिल रहा है और स्कूल में भी वो उसका पार्टिसिपेशन अच्छा है, तो आपके बच्चे को कोई भी neuro प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपको डाउट है तो आपको प्रोफेशनल हेल्प लेने की ज़रूरत हो सकती है। neuro प्रॉब्लम को डायग्नोज करना इतना आसान नहीं होता है, इसीलिए स्पेशली बच्चों में कुछ भी आपको डाउट हो तो आपको एक बाल चिकित्सक से या चाइल्ड स्पेशलिस्ट से मिलना ज़रूर चाहिए और उसकी कोई भी एडवाइस को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। Neuro problem, brain related problem किसी को भी हो सकती है, कभी भी हो सकती है, किसी भी एज में हो सकती है। लड़के लड़की का बिना डिफरेंस किए हुए किसी को भी कभी भी हो सकती है। थायराइड एक बहुत कॉमन डिजीज़ है जो कि ज़्यादातर लेडीज़ को होती है, लड़कियों को होती है। उसमें बच्चे या तो मंद बुद्धि होते हैं, नहीं तो बहुत मोटे होते हैं, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा दुबले होते हैं। ये सारी neuro एंडोक्राइन प्रॉब्लम है। तो इन सब चीज़ों को जानना एक हद तक ही आपकी पॉसिबिलिटी में है। सारी चीज़ें जानने के लिए आपको अपने डॉक्टर की राय को मानना बहुत ज़रूरी है। एक अमूमन पिता की तरह से मैं आपसे बोलूँगा, माँ के इवैल्यूएशन, टीचर और प्रिंसिपल के इवैल्यूएशन और आपके चाइल्ड स्पेशलिस्ट के इस इवैल्यूएशन को बिल्कुल भी ना ना नकारें और उस सारी चीज़ों को सुन करके ही आप एक प्रॉपर डिसीजन लेकर के अपने बच्चे का प्रगति में, उसके ठीक होने में और उसकी किसी भी तरीके से करियर ऑप्शन सेलेक्ट करने में आपको उसका साथ देना होगा। कुछ भी neuro रिलेटेड इश्यूज हैं जो कि आप डाउट क्लियरिफाई करना चाहें तो रीच आउट टू मी। मैं Dr.Ashish Chouhan अवेलेबल हूँ। दिमागी बीमारी या स्पाइनल प्रॉब्लम्स या फिर कोई जोड़ों की प्रॉब्लम, मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम, ये सारी चीज़ें हम एक बहुत बड़े टर्मिनोलॉजी के अंदर neuro प्रॉब्लम्स के अंदर रखते हैं और ये किसी को भी हो सकती है।
आजकल तो छोटे छोटे बच्चों को डायबिटीज़ आ रही है, वो कोमा में भी जा रहे हैं। चार साल पाँच साल का बच्चा भी कोमा में चला जाता है। तो डायबिटीज़ बहुत ही कॉमन बीमारी है और वो काफ़ी neuro प्रॉब्लम्स करती है, जैसे कि स्ट्रोक हो या फिर even brain tumours. Brain tumour एक ऐसी बीमारी है जो कि पूरी कभी भी किसी को भी हो सकती है और छोटे बच्चों को भी रेयर है लेकिन हो सकती है। इन सारी चीज़ों के लिए इन्वेस्टिगेशंस बहुत ज़रूरी हैं। आप चाहेंगे कि आप, आपका परिवार सौ साल तक अस्पताल से दूर रहे, इजंट इट? तो इस चीज़ों को याद रखिए, थ्री आई, तीन आई को याद रखिए। नंबर वन, इंफॉर्मेशन। सुमन जुड़ टीवी से जुड़िए और करेक्ट इंफॉर्मेशन पाइए। Number two, insurance. Health insurance होना बहुत ज़रूरी है बिकॉज तभी हम आपको एक अच्छा ट्रीटमेंट दे सकते हैं अगर आपको प्राइवेट सेटअप में चाहिए है तो। I is for immunization. Doctor की सलाह के हिसाब से आप इम्यूनाइजेशन ज़रूर दीजिए, वैक्सीनेशन ज़रूर दीजिए। एंड फाइनली आई, जो चौथा इंपॉर्टेंट आई है वो है इन्वेस्टिगेशन। जब कभी भी आपको कोई भी डॉक्टर कोई भी neuro imaging C T M R I के बारे में बोले और रिपीट करने को भी बोले तो चूकिए मत, सोचिए मत। मुझे पता है हमारे समाज में हम लोग डॉक्टर पे बहुत डाउट करते हैं, अरे ये तो फालतू में इन्वेस्टिगेशन लिख रहे हैं, इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि इसमें उनका कमीशन बनेगा। Sir I must tell you, पूरे वर्ल्ड में अगर आप कंपेयर करें तो इंडिया के डॉक्टर सबसे कम कमाते हैं, उनकी फीस भी बहुत कम है। और ये इंडिया का डॉक्टर नॉर्मल एवरेज इंडियन से दस साल कम जीता है। आप अपनी कैलकुलेशन इस चीज़ में बंद करिए कि डॉक्टर ज़्यादा कमा रहा है या उनको कमीशन मिल रहा है। आप अपने परिवार, अपने बच्चे के बारे में सोच करके डेफिनेटली अगर ज़रूरत हो तो सेकेंड ओपिनियन के लिए जाइए, लेकिन अपने परिवार को हंसता खिलखिलाता रखने में आपका योगदान होना बहुत ज़रूरी है। टेक माई हेल्प, अगर मैं आपकी कोई भी हेल्प कर सकता हूँ आपके बच्चे को, आपके परिवार को हंसता खिलखिलाता रहने के लिए, तो मेरे को आप कांटेक्ट करना ना भूलें। डॉक्टर के पास जल्दी पहुंचे जिससे कि आपको उसकी कभी ज़रूरत ना पड़े। Reach out to your doctor when you do not need him and you will never need him. इस चैनल को और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें एंड बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए। टेक केयर, गॉड ब्लेस, नमस्कार, अल्लाह हाफिज़।